हेलो बच्चूं कैसे हैं आप लोग हम लोग हिंदी पढ़ रहे थे हम लोगोंने स्वर पढ़ लिये थे अब आज हम सब व्यंजन पढ़ेंगे बच्चूं ये सारे अक्षर जो आप देख रहे हैं इन्हें व्यंजन कहती हैं हम बच्चूं इन्हें थोड़ा थोड़ा करके पढ़ेंगे जिससे आप लोगों को ये अच्छे से समझ में आ जाएं ठीक है बच्चूं तो आज हम ये पांच व्यंजन पढ़ेंगे बोलिए मेरे साथ, का, खा, गा, घा, अंगा, very good ये क्या है बच्चों, का, का से कबूतर बोलिए बच्चों, very good अब का से कमाल आब बोलिए बहुत बढ़िया का से केला आब बोलिए, very good का से कच्चुवा आब बुलिए, बहुत बढ़िया अब हम सब एक साथ बुलिएंगी, ठीके बच्चों का से कबूतर का से कमाल का से केला का से कच्चुवा बहुत बढ़िया बहुत प्यारी बच्चे हैं आब अब ये क्या है खा खा से खीरा आब बुलिए, very good खा से खरगोश आब बुलिए, बहुत बढ़िया खा से खेल आब बुलिए बच्चों very good खा से खरगोश आब बुलिए, बहुत बच्चे बच्चे हैं आप लोग अब हम सब एक साथ बुलेंगे ठीक है बच्चों खा से खीरा खा से खरगोश खा से खेल खा से खरबुच very good ये क्या है? गा गा से गमला आब बुलिए, very good गसे गाड़ी आब बुलिए, बहुत बढ़िया गसे गाजर आब बुलिए, बच्चों very good गसे गाए आब बुलिए, बहुत अच्छी बच्चे हैं आप चलिए हम सब फिर से एक साथ बुलेंगे ठीक है बच्चों गसे गमला गसे गाड़ी गसे गाजर गसे गाए very good अब ये क्या है? गा गसे घर आब बुलिए very good गसे घरा आब बुलिए बहुत बढ़िया गसे घोड़ा आब बुलिए very good गसे घरी आब बुलिए बच्चों बहुत बढ़िया अब हम सब फिर से एक साथ बुलिए ठीक है? घर से घर घर से घड़ा घर से घोड़ा घर से घड़ी very good अब ये क्या है? अंगा अंगा से बच्चों कुछ नए होता लेकिन जब अंगा की विंदी को किसी अक्षर पर लगा देते हैं तो एक नयाशब्द बन जाता है जैसे र के साथ लगा दी तो नयाशब्द क्या बना? रंग के साथ लगा दी तो गंगा सा के साथ लगा दी तो संगम आज के लिए बच्चो इतना ही हम लोग फिर मिलेंगे ठीक है बच्चो तब तक के लिए बाई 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 बच्चो